Hello friends, मेरा नाम है श्रीवाम और आज के वीडियो में मैं आपके लिए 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 के आया हूँ एक ऐसी वैबसाइट जो कि बहुत ज़्यादा यूसफुल है ये website का काम क्या है मैं आपको एक example के दोर पे समझा देता हूँ फूरा ठीक है तो चलिए start करते है ये video so हमारे पास यहाँ एक image है जहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे table clock है, tablet है, paint brushes है, pencils है, scissors है यहाँ पे एक book भी है और एक यहाँ पे pen भी है मान लो यह image में से आपको यह pen नहीं चाहिए, यह आपको remove करना है, तो कैसे करोगे कोई मान लो आपके पास editing software नहीं है, इतना आपको knowledge नहीं है, तो कैसे करोगे बहुत ही ज़्यादा simple है, मैं आपको बता देता हूँ so सबसे पहले आपको click करना है Google Chrome पे so Google में आने के बाद आपको website का name लिखना है the in paint and then search search करने के बाद यह जो पहली website है, the in paint यहाँ पे आपको click करना है click करने के बाद जो भी image में से आपको कुछ remove करना है, वो आप upload कर देजिए so यहाँ पे है वो image मैं drag and drop कर रहा हूँ so image load हो गई है, अभी आप देख सकते हो, यहाँ पे एक red dot है so यह dot आप जहाँ पे आप scroll करोगे, तो वो चीज़ remove हो जाएगी जैसी यह pen के ओपर मैं करता हूँ, यहाँ पे आप size भी differ करता है यहाँ पे आपको अगर कुछ बड़ा object remove करना है, तो आप size बड़ा देना यहाँ से so मैं size small कर देता हूँ, and यहाँ पे मैं select कर देता हूँ, portion जितना मुझे remove करना है यह मैंने select कर लिया, and then यहाँ पे आपको click करना है erase पे so देख सेटे हो guys, यहाँ पे जो pen था, वो completely remove हो चुका है, and results बहुत अच्छा है so यह image आपको download करना है, तो download भी आप कर सकते हो, simply आपको यहाँ पे click करना है and then आपको यहाँ पे download low resolution पे click करना है, and then save so आप देख सकते हो results इसके बहुत ज़्यादा amazing है, यहाँ पे पता भी ने चल रहा है कि यहाँ पे कोई object palette था so results बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, अगर आपको हमारे यह video पसंद आए, तो please इसे like करना, subscribe करना and share करना, thank you झाल